नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ vivo y33s में आप यहाँ पे ऑटो चेंज wallpaper की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। ऑटो चेंज wallpaper यानी कि आपका लॉक स्क्रीन के पोस्टर के बारे में बात कर रही हूँ। जैसे यहाँ पे अलग अलग आपको wallpaper देखने को मिलते हैं ना ऐसे स्लाइड करते वक्त, तो यहाँ पे अगर आपको इस टाइप के wallpaper सेट करने हैं तो यहाँ पे आपको चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे lock screen wallpaper का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, लॉक स्क्रीन सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे lock screen poster पे क्लिक करेंगे। आ, इस टाइप से ऑप्शन आएगा तो पहले इसको not now पे क्लिक करना है और यहाँ पे lock screen wallpaper को आपको ऑन कर देना है। ये चीज़ ऑन रखेंगे और यहाँ पे सब्सक्रिप्शन टाइप भी आ जाता है लैंग्वेज का, जैसे कि आपको अलग अलग लैंग्वेज में चाहिए तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। और wallpaper बीइंग यूज्ड आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं कि कौन कौन से wallpaper हो रखे हैं यूज्ड। तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी आपको देखने को मिल जाते हैं और ये न्यू हैं सारे जो अभी अभी इंटरनेट पे अवेलेबल हैं, ठीक है। तो इस पर क्लिक कर लेंगे और बैक कर देंगे और बाकी चीज़ें आप छोड़ देंगे और इसको चेक मार्क करके आप बैक कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे जब भी आप अपने स्क्रीन को इस टाइप से अनलॉक करेंगे तो आपको अलग अलग wallpaper देखने को मिलेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे ऑटो चेंज wallpaper या फिर lock screen poster को एक्टिव कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।